Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं हम सब लोग? मैं हूं annu chhabra और आज के ट्यूटोरियल में मैं शेयर करने वाली हूं ये दुर्गा पूजा का TRADITIONAL MAKEUP LOOK. मैं बंगाली नहीं हूं, लेकिन दुर्गा पूजा के टाइम पर जो ये ट्रेडिशनल लुक क्रिएट करते हैं बंगालीज, बोल्ड लाइनर, बोल्ड बिंदी और बोल्ड लिपस्टिक, मुझे ये बहुत ही अच्छा लगता है। इसलिए मैंने सोचा मैं क्यों ना एक ट्रेडिशनल लुक क्रिएट करूं और आपके साथ इसे शेयर करूं। So guys, if you are interested in this video then please keep on watching. But उससे पहले please take a moment and subscribe to my channel और बेल बटन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आप आने वाले वीडियोस को मिस नहीं कर पाएं। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, मैंने अपने स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज कर लिया है, बट आजकल वेदर चेंज हो रहा है और मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही है, तो मैं मेकअप से पहले एक प्राइमर ऑयल यूज़ करूँगी। ये पैक का प्राइमर ऑयल है, बहुत ही अच्छा ऑयल है। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो उससे पहले आप इसे अप्लाई करेंगे तो काफ़ी अच्छा मेकअप इसके ऊपर स्टे करता है विंटर्स के टाइम पर। ये मेरा बिल्कुल गो टू प्राइमर है। सबसे पहले आज मैं आई मेकअप करूंगी और आई शेडो बेस के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये मैक का सॉफ्ट ओकर। इसे मैं अपने फिंगर से थोड़ा सा वार्मथ करूंगी क्योंकि ये थोड़ा ड्राई है इसकी कंसिस्टेंसी, लेकिन ये बहुत ही अच्छे से कवर कर देता है जो भी डार्कनेस है मेरी आईलिड पर और रेडनेस भी है। और लूज पाउडर से इसे सेट कर लूंगी। वैसे तो ये कंसीलर नहीं है, क्रीज नहीं होता है, बट ये क्रीम बेस है इसलिए इसे मुझे पाउडर प्रोडक्ट से सेट करना ज़रूरी है, नहीं तो आई शेडोज हमारे काफ़ी पैची हो जाएंगे और अच्छे से ब्लेंड नहीं होंगे। सबसे पहले मैं ये लाइट पीच कलर लूंगी। मैंने यहाँ पर ये ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ किया है, ये मॉर्फी का है। इस कलर को मैं अपनी क्रीज में ब्लेंड करूंगी। ये कलर मेरे स्किन टोन से थोड़ा सा ही डार्क है, इसलिए इसकी पिगमेंटेशन को बढ़ाने के लिए मैं दो तीन बार इसे अपनी क्रीज में ब्लेंड करूंगी। नेक्स्ट अपनी क्रीज को थोड़ा सा और इंटेंसिफाई करने के लिए मैं पैलेट में से यूज़ करूंगी ये थोड़ा सा डार्क शेड, और इसके लिए मैंने अब यहाँ पर एक ये पॉइंटेड ब्रश यूज़ किया है, ये भी मॉर्फी का ही है। इस कलर को मैं ट्रांजिशन कलर से थोड़ा सा नीचे बिल्कुल क्रीज में ब्लेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं ये ब्यूटी ग्लेज का पैलेट यूज़ करूंगी और इसमें से ये डार्क रेड कलर ले रही हूँ और मैंने यहाँ पर ये छोटा ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ किया है, ये भी मॉर्फी का ब्रश है। इसे मैं अपनी आईज के आउटर कॉर्नर्स में ब्लेंड करूंगी।
इसे मैं बिल्कुल सॉफ्टली ब्लेंड करूंगी ताकि कोई एजेस ना रहें। और अब मैं अपनी क्रीज कट करूंगी। आज मैं हाफ कट क्रीज ही करूंगी। लिड एरिया के लिए सबसे पहले मैं ये शैम्पेन कलर लूंगी और इसे अपने लिड एरिया के वन थर्ड पोर्शन पर लगाऊंगी। अब लिड के सेंटर पोर्शन के लिए मैं ये डार्क रेड कलर ले रही हूँ और मैं इसे लिड के सेंटर पर अप्लाई करूंगी। और अब एफ पैलेट में से मैं ये डार्क कलर यूज कर रही हूँ, ये शिमरी कलर है। इसे मैं बिल्कुल अपने लिड के सेंटर पर अप्लाई करूंगी जहां मैंने मैट कलर का बेस बनाया था। और अब मैं इसी ब्रश के एजेस से इन दोनों कलर्स को आपस में ब्लेंड कर दूंगी ताकि बिल्कुल ब्लेंडेड आई शेडोज लगे, क्योंकि ये जो एक हार्श लाइन बन जाता है ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। अपने आईज के आउटर कॉर्नर्स पर मैं थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो लगाऊंगी, इससे I look और ज्यादा स्मोकी लगेगा। बिल्कुल लाइट हैंड से मैं इसे ब्लेंड करूंगी ताकि ये पैची ना लगे। लाइनर के लिए मैं यूज करूंगी मेरा लैक्मे का एब्सोल्यूट लाइनर। अब मैं क्विकली स्टिकी टेप्स को रिमूव कर दूंगी। सो गाइस, ऑफ कैमरा मैंने अपने आईब्रोज कर लिए हैं। अब मैं अपना FACE MAKEUP करूंगी। क्योंकि ये FESTIVAL MAKEUP LOOK है इसलिए अपने बेस के नीचे आज मैं यूज करूंगी लिक्विड हाइलाइटर और मैं आज यूज कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का। इस प्रोडक्ट की स्मेल बहुत गंदी है, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बट अदरवाइज ये काफ़ी अच्छा है। इसमें बिल्कुल भी चंकी ग्लिटर पार्टिकल्स नहीं है। फाउंडेशन मैं यूज़ करूंगी वेट एंड वाइल्ड का और इसे मैं ब्लेंड करूंगी मेरे वाई बी पी के ब्यूटी स्पॉन्ज से।
हालांकि ये फाउंडेशन फुल कवरेज है, but still you can see the glow that highlighter gives me. और ऑयल प्राइमर की वजह से भी बिल्कुल ड्यूई फिनिश आ रहा है, बिल्कुल ये मैट नहीं है फाउंडेशन। अब कंसीलर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ आज Makeup Revolution का कंसीलर। अब क्योंकि ये I look बहुत ज़्यादा हैवी है इसलिए अपने अंडर आई एरिया को मैं हाईलाइट ज़रूर करूंगी और उसके लिए मैं यूज़ करूंगी मेरा पैक का spotlight concealer. Amazing concealer guys, बहुत ही अच्छा कंसीलर है, क्रीज भी नहीं होता है और काफ़ी अच्छी कवरेज है, बहुत ही थोड़ा सा लगता है। अंडर आई एरिया को सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा फेवरेट मेबलिन का फिट मी पाउडर। एक फ्लफी ब्रश लूँगी मैं और बिल्कुल थोड़ा सा पाउडर पूरे फेस पर बहुत ही हल्के हाथों से इसे अप्लाई करूँगी ताकि थोड़ा मेरा फेस सेट हो जाए। इससे आपको बहुत ज़्यादा पाउडर ही नहीं लगेगा, लेकिन आपकी फाउंडेशन थोड़ी सेट हो जाएगी। और जो हमने लिक्विड हाइलाइटर यूज़ किया था उसका पर्पस भी अभी तक मेंटेन है। अब मैं क्विकली अपने फेस को कॉन्टूर कर लूँगी और उसके लिए मैं यूज़ करूँगी मेरा फेवरेट वेट एंड वाइल्ड का पैलेट। अब क्विकली मैं अपनी लोअर लैश लाइन भी कंप्लीट कर लूँगी। सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ प्लम की कोल पेंसिल और मैं इसे अपर वाटर लाइन और लोअर वाटर लाइन पर लगाऊंगी। इसको मैं थोड़ी थिक लाइन लगाऊंगी।
इस काजल को मैं थोड़ा सा स्मच करूंगी और मैंने ये कॉर्नर वाला कलर ही यूज़ किया है जो डार्क रेड कलर था, इसे स्मच करूंगी। और ब्लश के लिए मैं यूज़ करूंगी मिलानी का ब्रेक ब्लश। और अब क्विकली अपने फेस को सेट करूंगी वेट एंड वाइल्ड के सेटिंग स्प्रे से। इनर कॉर्नर्स और ब्राउन को हाईलाइट करने के लिए मैं ये वाला कलर यूज़ कर रही हूँ। और हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ करूँगी मेरा फेवरेट पैक हाइलाइटर, इसका शेड है ज़ीरो फाइव। अब मैं अपने लैशेस को कर्ल करूँगी और फॉल्सेस के लिए प्रिपेयर करूँगी, इन पे मस्कारा लगाऊंगी। लिपस्टिक के लिए सबसे पहले मैं अपने लिप्स को लाइन करूँगी। कैमरा में ये पिंक क्यों दिख रहा है, अदरवाइज तो ये रेड कलर है। और लिपस्टिक मैं यूज़ करूँगी फेसेस का लिप क्रेयॉन, इसका शेड है मिडनाइट रोज़। ऑसम कलर है guys. So so guys my lashes are on, but क्यों पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है कि ये लिपस्टिक बहुत ज़्यादा रेड लग रहा है जो कि मेरे आउटफिट से मैच नहीं होगा, इसलिए मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की give me mocha. I think that's better. So guys quickly अब मैं अपनी साड़ी वियर कर लेती हूँ और अपनी ज्वेलरी, उसके बाद आपसे मिलती हूँ। So guys this is my final look. मैंने अपनी साड़ी वियर कर ली है और I put some sindoor and bindi और मैंने झुमकास भी वियर किए हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching this video. Please मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मुझे आपके कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगेगा। और अगर ये लुक अच्छी लगी है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you so much for supporting me guys. मैं चलती हूँ अब और आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Till then take care, bye bye.